उत्तर प्रदेश में पिछले दो महीने से गर्मी ने जो तांडव मचाया, वो 150 साल का रिकॉर्ड तोड़ गया। लोगों को heat wave, लू के साथ ही भीषण गर्मी का सामना करना पड़ा। लेकिन अब आखिरकार लंबे इंतजार के बाद उत्तर प्रदेश के लोगों को राहत मिलने जा रही है, क्योंकि आज पूरे उत्तर प्रदेश में मॉनसून जोरदार दस्तक देगा, जिसके बाद झमाझम बारिश होगी और अधिकतम न्यूनतम तापमान में भी गिरावट होगी। आज मॉनसून पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कई हिस्सों में जोरदार बारिश करेगा, जबकि पूर्वी उत्तर प्रदेश में भी हल्की बारिश होने का पूर्वानुमान है। फिलहाल पूरे उत्तर प्रदेश में बादलों की आवाजाही के साथ ही आज आंधी तूफान का भी पूर्वानुमान लखनऊ मौसम केंद्र ने जारी किया है। लखनऊ मौसम केंद्र के मुताबिक आज बुधवार को पूरे उत्तर प्रदेश में बादलों की आवाजाही रहेगी। आंधी तूफान के भी आसार हैं। 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल सकती हैं और कुछ हिस्सों में हल्की बूंदाबांदी के साथ ही कई हिस्सों में, जैसे पश्चिमी उत्तर प्रदेश के ज्यादातर हिस्सों में तेज बारिश होने के आज आसार हैं। लखनऊ मौसम केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक मोहम्मद दानिश की माने तो आज उत्तर प्रदेश में मॉनसून की अच्छी दस्तक होगी, जिस वजह से पश्चिमी उत्तर प्रदेश के हिस्सों में बारिश होने का पूर्वानुमान है। लखनऊ मौसम केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक अतुल कुमार सिंह के मुताबिक आज उत्तर प्रदेश में मौसम बेहद सुहावना रहने वाला है। बारिश होने के साथ ही 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं भी चलेंगी। वहीं मोहम्मद दानिश के मुताबिक आज से उत्तर प्रदेश में मॉनसून की बारिश का सिलसिला शुरू होने जा रहा है, जिस वजह से प्रदेशवासियों को चिलचिलाती धूप और भीषण गर्मी से राहत मिलेगी। बात करें आज जिन जिलों में आंधी तूफान के आसार हैं, उसमें लखनऊ, बाराबंकी, हरदोई, कानपुर शहर, कानपुर देहात, लखीमपुर खीरी, झांसी, आगरा, गोरखपुर, बलिया, बहराइच के साथ ही सुल्तानपुर, अयोध्या, मथुरा और फुर्सतगंज जैसे जिले शामिल हैं। वहीं जिन जिलों में आज बादलों की आवाजाही रहेगी, उसमें उरई, बरेली, शाहजहांपुर, मुरादाबाद, मुजफ्फरनगर, मेरठ, आगरा, अलीगढ़, इटावा, आजमगढ़, नोएडा, गाजियाबाद, हापुड़, ललितपुर, सहारनपुर, बाराबंकी और कन्नौज जैसे जिले शामिल हैं। बात करें आज किन जिलों में बारिश होगी तो बारिश का पूर्वानुमान लगभग पूरे ही उत्तर प्रदेश में आज है। कहीं पर हल्की तो कहीं पर तेज बारिश हो सकती है। लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, local18.